तो गीगाबाइट का जो बोर्ड है अभी H three one zero M H revision one point zero. तो देखो इस बोर्ड में एक NO DISPLAY का केस है। अभी क्या है, इसके ऊपर मैंने एक पिछले वीडियो डाल के रखा है, पिछले वाला एक वीडियो है मेरा, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, जो नहीं मिस कर गए हो वो देख लेना। तो उस वीडियो में जो मैंने बताया था कि एक रजिस्टर का इशू था, तो वो I hope कि मैंने पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दिया था कि आपको क्या चेक करना है, कैसे चेक करना है, रजिस्टर ख़राब है या मॉसफेट ख़राब है। अभी आज भी एक बोर्ड में रिसीव हुआ है मेरे पास, तो उस बोर्ड में टोटली अलग है, मतलब उल्टा है थोड़ा सा। इस बोर्ड में कंपोनेंट ही ख़राब है। अभी ये कैसे पता चलेगा, ये वीडियो मैं जब बना रहा हूँ, देख रहा था बोर्ड को, तब मैंने देखा तो सोचा वीडियो बना लिया जाए। अभी ये दो वीडियो, इसका पिछले वाला का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ और ये वाला, ये दो वीडियो जो देख लेगा तो गीगाबाइट के ऊपर जितने भी सारे हंड्रेड सीरीज़ के ऊपर से बोर्ड है फोर हंड्रेड तक, वन हंड्रेड से लेके फोर हंड्रेड तक जितने भी सारे मार्केट में गीगाबाइट का बोर्ड है, ये दो कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर हो जाएगा तो आ, जो भी बोर्ड आएगा आप इजीली देख सकते हो कि अगर वो कंपोनेंट वाला केस है, मतलब ट्रांजिस्टर या फिर मॉसफेट वाला जो केस अगर मिलेगा तो इजीली आप सॉल्व कर लोगे। अभी देखो इसमें पहले देखो बोर्ड का कंडीशन क्या है, उसके बाद हम आगे जाते हैं। तो ये है हमारा बोर्ड और ये हमने कर दिया ट्रिगर। बोर्ड अभी ऑन हो गया है, इसका भी रीसेट मिसिंग है और सीपीयू हीट नहीं हो रहा है। अभी क्या है, एक चीज़ सुन लो थोड़ा सा, अगर आपके केस में कभी भी सीपीयू हीट हो और ऐसा ज़ीरो ज़ीरो कोड और रीस्टार्ट मतलब रीसेट मिसिंग हो, तो फिर मैं अभी जो दिखा रहा हूँ वो ट्रिक काम नहीं करेगा, क्योंकि ये सिर्फ ये ट्रिक सिर्फ उस बोर्ड में काम करेगा गीगाबाइट के हंड्रेड सीरीज से लेके फोर हंड्रेड तक, वन हंड्रेड से लेके, जिसमें सीपीयू हीट नहीं हो रहा है, जिसमें सीपीयू हीट नहीं हो रहा है। पिछले वाला वीडियो पे मैंने वही बता के रखा था, यही अभी जो वीडियो दे रहा हूँ अभी case as it is same है, पर आपको जानना है कब क्या चेंज करना है और कब कहाँ पर जंपर करना है। तो देखो अभी जो ये बोर्ड है डीसी ट्वेंटी पे जाएंगे हम, मल्टीमीटर अभी दिख रहा है। तो एक चीज़ और देख लो, मल्टीमीटर देखने से पहले आ, एक चीज़ और देख लो, ये कंपनी वाला भी बहुत चालाक हो गया। क्यों चालाक हो गया? क्योंकि वो देख रहा था, यही यहाँ पर एक कंपोनेंट होता है के सेवेंटी टू करके, यहाँ पर एक आ, मतलब मॉसफेट कम ट्रांजिस्टर, जो भी जो जो बोलते हैं ट्रांजिस्टर का बड़ा भाई मॉसफेट, सेम ही आ, मतलब कॉन्सेप्ट है। पर कुछ कुछ लोग ट्रांजे मॉसफेट बोलो तो उसको कमेंट में ट्रांजिस्टर बोलते हैं। भाई ट्रांजिस्टर जो है मॉसफेट भी वो है, मतलब जो बाप है वही पिताजी है, ठीक है। तो यहाँ पर एक कंपोनेंट देख सकते हो आप, हर बोर्ड में दिया जाता है गीगाबाइट का, मतलब हंड्रेड सीरीज से लेके। तो अभी कंपनी वालों ने देखा इसी के वजह से हमारा जो बोर्ड है बार बार सर्विस सेंटर में आ रहा है और इसी के वजह से तो थोड़ा जो आर्किटेक्चर इसने चेंज कर दिया, इंजीनियर ने सोचा चलो इसको ही हटा देते हैं, इसको जड़ से हटा दिया यहाँ पर से। तो अभी जो ये बोर्ड है इस सीरीज़ में अगर कोई भी बोर्ड आपको मिले तो यहाँ पर ये कंपोनेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये रिमूव किया हुआ नहीं है, ऑलरेडी यहाँ पर कंपोनेंट कंपनी वालों ने ऐसा नहीं किया है। तो देख सकते हो, मतलब ये एक कंपोनेंट की वजह से बहुत कुछ लोचा हो जाता है गीगाबाइट के मदरबोर्ड में। यहाँ पर जो एक ट्रांजिस्टर रहता है जिसके वजह से रीस्टार्ट भी होता है, NO DISPLAY भी होता है कभी कभार। तो देखो उस टॉपिक पे हम नहीं जाएंगे, तो इसको तो कंपनी वालों ने मतलब वैनिश कर दिया, तो हमारा केस अभी वहाँ पर नहीं है। तो zero zero code NO DISPLAY, अभी वोल्टेज देखो थोड़ा सा, यहाँ पर हमारा जो है यहाँ पर वन वोल्ट बन रहा है, सीपीयू बीटीटी यहाँ पर जनरेट हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट नाइन सेवन परफेक्ट बन रहा है। वोल्टेज कहाँ पर मिसिंग है जिसके वजह से इसका कोड जनरेट नहीं हो रहा है, रीसेट नहीं बन रहा है। तो यहाँ पर थोड़ा सा देख लूँ मैं, यहाँ पर मिसिंग है, यहाँ पर मिसिंग है। तो देखो इसको हटा देता हूँ। इस सर्किट में जो एलएम से बनता है ये बन रहा है, पर इस सर्किट टोटली काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर जो वीआरएम सेक्शन का प्राइमरी मॉसफेट, सेकेंडरी मॉसफेट, जो मतलब प्राइमरी मॉसफेट के 12 वोल्ट अवेलेबल है ड्रेन पे, पर वो वोल्टेज सोर्स से सेकेंडरी पे जा नहीं रहा है। और ये कोर आईसी की वजह से ही होता है ये प्रॉब्लम, ये कोर आईसी पीडब्ल्यू आईसी की वजह से ये प्रॉब्लम आता है ये वाला, ठीक है। और ये आईसी का एक 5 वोल्ट का रिक्वायर होता है, ठीक है, जो कि अगर मिसिंग हो तो ये दिक्कतें आएगा। तो पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था कि कंपोनेंट हमारा सही था, उस केस में कंपोनेंट आप चेंज करते तो भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता, रजिस्टर ख़राब था। तो उस केस में मैंने दिखाया था, का दिखाया था, अभी दिखते हैं, आ जाओ भैया। तो देखो इस केस में यहाँ पर एक आ, मतलब कम कंपोनेंट है जो के सेवेंटी टू करके है, इन चैनल मॉसफेट, टीनी मॉसफेट है ये। तो ये मॉसफेट अगर ड्रेन टू सोर्स में जो वोल्टेज आना था वो अगर ना आए फाइव वोल्ट तो ऐसा होता है। तो इस केस में पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि हमारा जो है मॉसफेट ख़राब नहीं था, रजिस्टर ख़राब था। अभी देखो इस केस में क्या हो रहा है, तो मल्टीमीटर देखेंगे तो बोर्ड अभी ऑन है, ठीक है, सीपीयू इसका हीट नहीं हो रहा है, हल्का फुल्का हो रहा है, इससे हम काउंट नहीं करते। तो अभी मल्टीमीटर भी दिख रहा है, तो देखो यहाँ पर ड्रेन पे कितना वोल्टेज है, हमें फाइव वोल्ट है, और सोर्स पे 1.8 वोल्ट है। तो यहाँ पर सोर्स पे 1.8 वोल्ट है और ड्रेन पे है 5 वोल्ट। ये ड्रेन का जो 5 वोल्ट है, ये 5 वोल्ट हमें सोर्स पे चाहिए और सोर्स पे कितना मिल रहा है, 1.8 वोल्ट मिल रहा है। अभी सोर्स पे कम मिल रहा है, इसका मतलब गेट का सप्लाई हाई है या लो है। गेट का सप्लाई अगर लो होता है तो ये 5 वोल्ट यहाँ तक कम ही आएगा, ज़्यादा नहीं आएगा। तो गेट का सप्लाई क्या है, इस रजिस्टर से बनता है। गेट का सप्लाई ये रजिस्टर से बनता है। तो इस रजिस्टर में इनपुट में भी 12 वोल्ट है, आउटपुट में भी 12 वोल्ट है और इसका गेट पे जाता है तो गेट में भी 12 वोल्ट है। मतलब इसका जो गेट का रिक्वायर है, स्विच का रिक्वायर है, स्विच का रिक्वायर ये रजिस्टर फुलफिल कर रहा है। पर स्विच होने के बाद भी, मतलब स्विच आपने दबाया, प्रेस किया, फिर भी 5 वोल्ट जो यहाँ पर रुका था ड्रेन पे वो सोर्स पर नहीं आया, 1.75 वोल्ट आ रहा है सोर्स पर। तो यही है बस फंडा। इस, इसी को ही आपको चेक करना है बार बार, बारी बारी किसे, कि हमारा वोल्टेज ड्रेन पे कितना है, सॉरी ड्रेन पे कितना है, 5 वोल्ट, तो वही 5 वोल्ट सोर्स पर है कि नहीं। अगर सोर्स पर 5 वोल्ट नहीं है तो तुरंत आपको चेक करना है इसका गेट। गेट पर अगर 12 वोल्ट कभी भी ना मिले तो आप समझ जाओ कि हमारा कंपोनेंट ख़राब नहीं है, रजिस्टर ख़राब है। और गेट पर 12 वोल्ट मिले, जो कि ये रजिस्टर होके आ रहा है, ये सॉरी ब्लर हो गया, गेट पर अगर आपको 12 वोल्ट मिले, जो कि ये रजिस्टर होके आ रहा है, ये रजिस्टर, ये देखो 12 वोल्ट, आउटपुट में भी 12 वोल्ट, तो ये डायरेक्ट यहाँ से यहाँ तक कनेक्ट है। तो ये अगर बार बार ब्लर क्यों हो रहा है भाई, ये अगर ये रजिस्टर से यहाँ तक अगर 12 वोल्ट ना आता है तो आप समझ जाओ रजिस्टर ख़राब है। उस केस में मॉसफेट चेंज करके आपको काम नहीं बनेगा। तो उस केस में आपको या तो बाईपास करना होगा या तो रजिस्टर चेंज करना होगा। और अभी इस केस में आप कंपोनेंट चेंज करोगे तो हो जाएगा। मतलब इस केस में हमारा कंपोनेंट ही ख़राब है, क्योंकि यहाँ पर गेट पर जो रिक्वायर है 12 वोल्ट देखो मिल रहा है, मल्टीमीटर फॉलो करो। ड्रेन पर, गेट पर 12 वोल्ट अगर मिलेगा तो इसका जो डायरेक्शन है, इसको कहा गया है कि आपको अगर गेट पर 12 वोल्ट मिलेगा तो आप जैसे भी करके ड्रेन का 5 वोल्ट, ये जो 5 वोल्ट आपने ड्रेन पे रिजर्व करके रखा था, ये 5 वोल्ट आप सोर्स पर ट्रांसफ़र कर दो अगर आपको 12 वोल्ट गेट पर मिले तो। तो ये 12 वोल्ट गेट पर सप्लाई ओके है, उसके बावजूद भी ये 5 वोल्ट ड्रेन टू सोर्स आ नहीं रहा है। इसका वजह से क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो सर्किट है, डायोड है, वो ख़राब है, जिसके वजह से ये काम नहीं कर रहा है। तो इस केस में क्या बनेगा, हमारा ये कंपोनेंट चेंज करना पड़ेगा। अगर आपको कंपोनेंट नहीं है, नहीं मिलता, ये कंपोनेंट सारा जगह पे मिलता है, नहीं है तो आप बाईपास कर सकते हो। तो मैं तो इसको चेंज कर दूंगा, बाईपास नहीं करूंगा। फिर भी एक बार देखना है इसको कि हमारा कोड बोर्ड जनरेट होता है कि नहीं बोर्ड में। तो देखो बोर्ड अभी भी चल रहा था, और इसको ऐसे रखते हैं और एक बार ऑफ करता हूँ, ठीक है। तो अभी देखो ये जो कंपोनेंट है इसको मैंने drain to source drain to source short किया, ऑफ था ना, हाँ, ड्रेन टू सोर्स मैंने शॉर्ट किया। एक सेकेंड, एक बार फिर से चलाऊंगा बोर्ड को। हाँ, सेम कंडीशन पे है क्योंकि मेरा 12 वोल्ट इसका सोर्स पे टच हो गया था। ये बहुत ही मतलब सेंसिटिव काम है। एक चीज़ मैं सबको बता दूं, दिखाने से पहले ध्यान से देखो अभी, क्योंकि इसी के चक्कर में मतलब हर लोगों का बोर्ड ख़राब हो जाता है। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझना है आपको, इतने पास ला रहा हूँ ताकि इजीली आप समझ पाओ। बोर्ड अभी ऑफ है। यहाँ पर आप जो कुछ भी करो, यहाँ पर जो कुछ भी करो, एक चीज़ आपको हर वक्त मतलब दिमाग में रखना है, ये कंपोनेंट का अगर सोर्स पे भूल कर भी ये रजिस्टर अगर टच हो गया ट्वीजर से, ये जो रजिस्टर आप दिख रहे हो जिससे 12 वोल्ट इनपुट होके गेट पे इसका आ रहा है, यहाँ पे 12 वोल्ट गेट होके मतलब इस साइड आउटपुट होके गेट पे आ रहा है, ये 12 वोल्ट अगर इस मॉसफेट के सोर्स पे लग जाए, कभी भी अगर आप शॉर्ट करके चेक कर रहे हो, ज़्यादातर लोग क्यों ख़राब होते हैं बोर्ड मतलब रिपेयर करने के टाइम, वो बता रहा हूँ, थोड़ा सा ध्यान दो इसमें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जब आप यहाँ पर ऐसे शॉर्ट करके देख रहे हो कि भाई ये कंपोनेंट से हो रहा है कि एक बार मैं चेक कर लूँ, वीडियो देखा था एक, तो ऐसे जब आप शॉर्ट कर रहे हो तो अगर गलती से भी ऐसे हो गया कभी भी, ये ट्वीज़र का डायमेंशन फॉलो करो, अगर ऐसा हो गया, ये 12 वोल्ट डायरेक्टली इसका अगर सोर्स पे आ गया तो आपका ये कोर आईसी ब्लास्ट हो जाएगा, मतलब ब्लास्ट होगा ही होगा, डेफिनेटली होगा। आप अगर आ, मतलब हाई एम मतलब बहुत अच्छा सा S M P S use करते हो काम करने के लिए तो होगा। अगर नॉर्मल वाला कोई आ, मतलब फोर हंड्रेड वाट का नॉर्मल वाला कोई फॉन्टेक, जेब्रोनिक्स, टेककॉम, वेक्टॉम ये सब कोई यूज़ करते हो तो इसमें कम दिक्कतें हो सकता है, फिर भी आईसी ख़राब हो जाएगा, ब्लास्ट नहीं होगा, फिर भी आईसी ख़राब हो जाएगा। पर अगर आपका मेरे जैसा एस एम पी एस यूज़ करते हो, कॉर्सियर या फिर कूलर मास्टर कोई भी यूज़ करते हो, तो उससे क्या होगा, यहाँ पर अगर भूल के भी ये 12 वोल्ट इसका सोर्स पे लगा तो ये आईसी ब्लास्ट हो जाएगा, क्योंकि इसका सहन शक्ति है 5 वोल्ट इनपुट, डायरेक्टली 12 वोल्ट डालोगे तो ये ब्लास्ट हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। तो इसी के चक्कर में बहुत सारा लोगों का बोर्ड ख़राब होता है। मेरे हाथ से भी हुआ है, वीडियो बनाने बनाते बनाते भी हुआ है, तो वो वीडियो मैंने बंद कर दिया क्योंकि ऐसा हो जाता है, सबसे हो जाता है, मुझसे भी हो गया था। मैं ये नहीं कहूँगा कि मुझसे नहीं होता है, मुझसे भी हो गया था, ठीक है। तो ये मैं थोड़ा सा अलर्ट कर रहा हूँ सबको, आप बी केयरफुली जब वहाँ पर टच करके देखो ट्वीज़र को तो बी केयरफुली, सोर्स पे कभी भी 12 वोल्ट का रजिस्टर से टच ना हो, अगर हो जाए तो डायरेक्टली 12 वोल्ट घुसेगा इस आईसी में, आईसी ब्लास्ट हो जाएगा, आपको दोबारा आईसी चेंज करना पड़ेगा, हो सके कि बोर्ड रेडी ही ना हो।
क्योंकि उसके चक्कर में सारा एक के साथ एक कनेक्टेड होता है। पीसीएच भी ख़राब हो सकता है, सीपीयू भी ख़राब हो सकता है। तो अभी देखो फिर से पावर दिया, लास्ट टाइम और एक बार देख लो, ज़ीरो ज़ीरो कोड है हमारा, ज़ीरो ज़ीरो कोड है, ऑफ करता हूँ। अभी इसमें कोड जनरेट हो जाएगा, डिस्प्ले भी आ जाएगा। तो मैं बस क्या करना है, मुझे लाइट को जाने देते, लाइट चला गया, गया गया। इसको फिर से मैं पावर देता हूँ और केयरफुली मुझे भी करना है ताकि ये देखो अभी मैंने ट्वीज़र से यहाँ पर शॉर्ट कर दिया। अब मैं ट्रिगर देता हूँ, एक सेकेंड। ये रजिस्टर को ऐसे मतलब सेट असाइन किया है, थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ये देखो ट्रिगर दिया, कोड जनरेट चालू हो गया। एक बार ऑफ होगा फिर से चलेगा तो कोड के साथ ही चलेगा। ये देखो थर्टीन, अभी रैम नहीं है इसलिए ये हो रहा है। तो एक बार रैम डाल के हम देखेंगे। हम्म, ये वाला डाल देता हूँ कॉर्शियर इंजन, और फैन भी डालूंगा उसके बाद देखेंगे। और बजर भी लगाता हूँ, डिस्प्ले पे हम नहीं जाएंगे। बीप किया तो समझ जाओ डिस्प्ले आ गया। ये फैन लगा दिया, बाईपास में कर लेता हूँ। सॉरी बोर्ड ऑन, ऑन हो गया। बोर्ड को ऑफ करता हूँ दोबारा। ऑफ करने के बाद ये लाइट जाएगा तब फिर से चलाएंगे, ठीक है, नहीं तो ऑन हो जाएगा। लाइट गया और अभी मैं अपने हिसाब से इसको शॉर्ट करता हूँ। अभी ट्रिगर देता हूँ, ठीक है। थर्टीन, फैन क्यों नहीं चल रहा है भाई? हाँ ये देखो हो गया, फैन नहीं चल रहा है, डिस्प्ले आ जाएगा। देखो फैन चल रहा है, फैन का जो ये देखो बीप किया, डिस्प्ले हमारा आ गया बोर्ड पे, ठीक है। तो मैं ये हटा देता हूँ, मैं हटा देता हूँ। फैन नहीं चल रहा है तो देखते हैं फैन का सॉकेट में कुछ इशू है। हाँ फैन का सॉकेट में कुछ इशू था, इसको क्लीन करना पड़ेगा अच्छे से। अगर क्लीन नहीं करूँगा तो फैन नहीं चलेगा। फिर से एक बार देखते हैं, बीप करेगा तो वीडियो एंड करेंगे और लास्ट में एक बार थोड़ा सा दिखा देंगे।
चलो हो गया, पावर दिया। हाँ अभी फैन चल रहा है, एक बार बंद हुआ है फिर से ऑन हो जाएगा, हुआ है। ये देखो बीप किया, डिस्प्ले इसका आ गया, ठीक है। तो मैं अभी छोड़ दूंगा तो चला जाएगा। ये देखो छोड़ दिया, ऑफ हो गया। तो मैंने क्या किया, देखो बाईपास आप करो तो ठीक है, आप बाईपास ना करो तो इस केस में आपको बाईपास करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हर बार बाईपास करना ठीक नहीं है। तो रीज़न पता है तो आप बाईपास क्यों करोगे, रीज़न अगर पता है क्या हो रहा है तो बाईपास क्यों करोगे। बाईपास अगर मतलब कुछ हो नहीं रहा है तो जुगाड़ के हिसाब से आप कर सकते हो। तो यहाँ पर तो अभी मैंने बता दिया ये जो कंपोनेंट है ये ख़राब है, तो इसको बाईपास करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली एक के सेवेंटी टू लगा दो, मार्केट में मिलता है अवेलेबल, अमेजोन डॉट कॉम पे भी ये प्रोडक्ट मिल जाता है। नहीं मिल रहा है तो मुझे बोलो, मैं लिंक शेयर कर दूंगा। तो इस केस में रजिस्टर हमारा सही है, ट्वेल्व वोल्ट गेट पे जा रहा है और गेट पे जाने के बाद भी ड्रेन का जो फाइव वोल्ट है वो सोर्स पे आ नहीं रहा है। इसका मतलब इसका कैथोड, कैथोड जो कनेक्टेड है ड्रेन पे ये आ नहीं रहा है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक वोल्टेज आ नहीं रहा है। अभी इस केस में आप इस कंपोनेंट को चेंज कर दो। अगर आप फिर भी मतलब आ, नहीं करना चाहते हो तो आप बाईपास कर सकते हो, पर मेरे ख्याल से चेंज करना बेस्ट रहेगा। मैं भी इसको रिप्लेस करूँगा, आ, तो मैं बाद में कर लेता हूँ, वीडियो लॉन्ग नहीं करेंगे। तो अभी मैंने दो बारी बारी किसे मैंने दिखा दिया कौन सा केस में रजिस्टर ख़राब होता है, कौन सा केस में कंपोनेंट ख़राब होता है। तो लिंक मैंने पिछले वाला वीडियो का डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, आप दोनों वीडियो आराम से देख लो बैठ के, और उसके बाद आपका NO DISPLAY वाला इस बोर्ड में जो केस आएगा आप इजीली सॉल्व कर पाओगे, अगर ये कंपोनेंट रिलेटेड केस या फिर रजिस्टर रिलेटेड केस आता है तो। और आपके पास जो केस आता है उस केस में अगर सीपीयू हीट हो रहा है फिर भी NO DISPLAY है तो वो कुछ अलग बात होता है, क्योंकि इस बोर्ड में अगर सीपीयू हीट हो रहा है और NO DISPLAY है तो या तो बायोस से हो रहा है या फिर पीसीएच ख़राब है, ज़्यादातर इसमें कुछ नहीं होता है, और कभी कभार आयो भी ख़राब होता है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट केस स्टडी पे। लव you all, जय हिंद।